हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है अरुण और आप देख रहे हैं trade with Arun YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी कंपनीज के बारे में जिन्होंने पास्ट में dividend दिया है बहुत अच्छा अपने इन्वेस्टर को। अब dividend kya hota hai दोस्तों, जरा पहले इसको भी समझ लेते हैं और मैं आपको एक चीज़ समझाऊंगा एक एग्जांपल के साथ, तो आप कोई आप इससे ज़्यादा कनेक्ट कर पाएंगे। आप दोस्तों जब एफडी कराने जाते हैं किसी भी बैंक में, जनरली हर घर में किसी ना किसी की एफडी होती है। एफडी यानी फिक्स डिपॉजिट किसी बैंक में आप कराते हैं, तो अभी उसका रिटर्न अगर आप देखेंगे दोस्तों तो पाँच से साढ़े पाँच परसेंट के आसपास आपको रिटर्न मिलने लगा है आज के टाइम में। उसमें भी बहुत सारी हेडेकें हो जाती हैं कि आपका लॉक इन पीरियड रहेगा, आप उतने टाइम तक उसको तोड़ नहीं सकते, अगर तोड़ेंगे तो इंटरेस्ट रेट कम हो जाएगा और बहुत सारी चीज़ें उसमें टेंशन वाली रहती हैं कि अपना फिक्स अब ज़रूरत भी आपको तो भी नहीं हम निकाल सकते, पैसे निकालेंगे तो इंटरेस्ट कम हो जाएगा। तो दोस्तों अगर मैं आपसे बोलूँ कि कुछ ऐसे स्टॉक्स भी मार्केट में हैं जिन्होंने पास्ट में अपने इन्वेस्टर को बहुत अच्छा डिविडेंड दिया है, जो कि अगर आप एफडी से कंपेयर करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव डिविडेंड दिया है कि उतना पैसा तो आपको फिक्स लगातार आता ही रहा है, साथ ही साथ आप स्टॉक में इन्वेस्टेड हैं तो आपके पास चांस भी है कि और ज़्यादा रिटर्न आपको कमाने को मिले। जैसा कि मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको, मैं आपको टॉप फाइव ऐसी dividend paying stocks के बारे में बताने वाला हूं जिन्होंने अपने इन्वेस्टर को पास्ट में बहुत अच्छा डिविडेंड दिया है। एफडी से तो बहुत ज़्यादा रिटर्न उनका निकला है, वैसे ही अकाउंट में आया है और उसके साथ साथ स्टॉक में भी इन्वेस्टेड रहते तो वहाँ पर कैपिटल एप्रिसिएशन हुआ ही है दोस्तों। तो पहले डिविडेंड को समझ लेते हैं दोस्तों, डिविडेंड होता क्या है। जब कोई कंपनी अपना रिजल्ट अनाउंस करती है दोस्तों, क्वार्टरली रिजल्ट आते हैं या एनुअल रिजल्ट जब आता है तो उसमें कंपनी बताती है कि उसने क्या प्रॉफिट या क्या लॉस किया। अगर कंपनी प्रॉफिट में है दोस्तों तो कंपनी क्या करती है, अपने शेयर होल्डर जितने भी उसके शेयर होल्डर्स हैं, आपके पास उसके शेयर हैं तो आप भी कंपनी के शेयर होल्डर्स हुए, तो कंपनी अपने प्रॉफिट में से कुछ हिस्सा अपने शेयर होल्डर्स को वापस करती है। यानी कंपनी कहती है कि हम इतना पैसा अपने शेयर होल्डर को देंगे, तो वो पैसा डिविडेंड कहलाता है दोस्तों। अब वो डिविडेंड का जो पैसा होता है वो डायरेक्ट आपके स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं होता है दोस्तों। वो पैसा किस तरीके से आता है उसको समझ लेते हैं कि मान लीजिए किसी कंपनी के आपके पास सौ शेयर हैं और कंपनी ने अनाउंस किया कि हम पाँच रुपये पर शेयर का आपको डिविडेंड देते हैं, तो उसका मतलब ये हुआ आपके पास सौ शेयर हैं और पाँच पर शेयर डिविडेंड हुआ तो हंड्रेड इंटू फाइव यानी फाइव हंड्रेड रुपीज़ डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होंगे। अब वो बैंक अकाउंट उनके पास कहाँ से आएगा, तो दोस्तों ऑब्वियसली बात है, आ-, आपकी केवाईसी आपके ब्रोकर ने कर रखी है, डिपॉजिटरी के पास भी आपका सब कुछ है, तो डायरेक्ट वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे। यानी पाँच सौ रुपये आपके पास आ गए, आप स्टॉक में इन्वेस्टेड हैं ही, मतलब आपके पास जितने शेयर थे वो वही हैं, वो सब चलता रहेगा। तो कुल मिला के ये है कि आपके पास एक एक्स्ट्रा इनकम, जैसे कि हम एफडी में उम्मीद करते हैं कि एक्स्ट्रा ब्याज, हम एफडी में क्यों पैसा जमा करते हैं, क्योंकि हमें एक्स्ट्रा पैसा चाहिए, ब्याज चाहिए उसके लिए, तो वो आपको मिलता रहता है। तो हम इसी इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे टॉप फाइव एस dividend paying stock के बारे में। तो चलिए उन स्टॉक्स को जानते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, साथ ही साथ बेल आइकन पर भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना होने पाए। दोस्तों इस चैनल पर आपको बहुत सारा क्वालिटी कंटेंट मिल जाता है दोस्तों।
तो चलिए आप बात करते हैं उन स्टॉक के बारे में। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो पहला स्टॉक है वो है कौन सा दोस्तों, गेल। गेल आप गेल आप जानते हैं गवर्नमेंट कंपनी है दोस्तों। अब गेल की अगर प्राइस देखेंगे तो अभी 153 के आसपास चल रही है। इसके बारे में अगर दोस्तों इसकी डिविडेंड हिस्ट्री देखेंगे तो आप देखिए 9 मार्च 2022 को भी इसने डिविडेंड दिया फाइव रुपीज़ पर शेयर का। तो अभी तो स्टार्टिंग है, अभी 2022 अभी एंड भी नहीं हुआ है। 21 में बात करें तो देखिए दिसंबर में डिविडेंड दिया, मार्च में डिविडेंड दिया, जनवरी में, यानी तीन बार डिविडेंड दिया। कितना, चार रुपये, यहाँ चार रुपये पर शेयर का, यहाँ ढाई रुपये पर शेयर का, यहाँ भी ढाई रुपये पर शेयर का। 2020 की बात करें तो छः रुपये चालीस पैसे का। तो हम 2021 में ही अगर देखें दोस्तों तो करीब चार, ये पाँच रुपये होगा, ये टोटल नौ रुपये पर शेयर का डिविडेंड कंपनी ने दिया है। अभी स्टॉक की प्राइस दोस्तों चल रही है 153 के आसपास। अगर करंट की प्राइस पर भी आप निकालेंगे तो लगभग दस रुपये पर शेयर का डिविडेंड हो गया दोस्तों। दस रुपये पर शेयर का डिविडेंड यानी कि दोस्तों कितना निकल आता है, टेन डिवाइडेड बाई वन फिफ्टी करिएगा तो करीब सात साढ़े सात परसेंट का डिविडेंड कंपनी ने दिया है 2021 में। अब आप एफडी की इंटरेस्ट रेट कैलकुलेट करिए कि एफडी में आपको कितना मिलता है पैसा। दोस्तों इंटरेस्ट रेट दोनों आप ये समझिए कि पैसा आपको यहाँ से ज़्यादा आ रहा है, क्योंकि आप समझिए आपने दस हज़ार रुपये की एफडी कराई या दस हज़ार रुपये स्टॉक में डाले, तो अगर यहाँ पे डिविडेंड आपको 2021 में दस हज़ार का साढ़े सात परसेंट भी निकालेंगे दोस्तों तो साढ़े सात सौ रुपये हो गया। तो साढ़े सात सौ रुपये आपके पास आया। वहीं आपने एफडी कर रखी होती तो वहाँ आपको साढ़े पाँच सौ रुपये मिलते वहाँ पर। तो कुल मिला के एक डिविडेंड यहाँ पर ज़्यादा आ गया। और इसके अलावा दोस्तों अगर देखेंगे ना तो स्टॉक में अगर आप स्टॉक में भी इन्वेस्टेड हैं तो अगर आप सोचिए कि इस स्टॉक में जैसे गेल क्वालिटी स्टॉक है, कोई दिक्कत ही नहीं है, तो अगर आप इसमें भी लास्ट फाइव ईयर से भी सिर्फ इन्वेस्ट होते या हर महीने कुछ एसआईपी कर रहे होते दोस्तों, तो आप समझिए कि एक हज़ार रुपये की एसआईपी आपकी लास्ट फाइव ईयर्स में हर महीने डाल रहे होते आप एक एक हज़ार रुपये, तो भी आपको एक्स्ट्रा आठ परसेंट का ये रिटर्न मिल रहा है और साढ़े सात परसेंट पर ईयर के हिसाब से लगभग आपको डिविडेंड भी मिला है, तो वो एक्स्ट्रा इनकम हो गई है। अभी आप दस हज़ार पे ये सोच रहे हैं तो साढ़े सात सौ हो सकता है आपको बहुत कम लग रहा हो, लेकिन दोस्तों सोच के देखिए इसका पाँच दस लाख का इन्वेस्टमेंट होता है ऐसे स्टॉक्स में, तो उसके दस लाख के दस लाख वाले के लिए तो साढ़े सात परसेंट की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो गई। फिर सीधी सी बात है, दस लाख वाले के लिए तो साढ़े सात परसेंट की वैल्यू दोस्तों पचहत्तर छहत्तर हज़ार रुपये के आसपास हो गई करीब। तो आप समझ सकते हैं कि डिविडेंड कंपनी का फ़ायदा यही होता है कि आपको एक्स्ट्रा इनकम भी जनरेट हो गई, साथ ही साथ आप स्टॉक में भी इन्वेस्टेड हैं तो वहाँ से रिटर्न मिल ही रहा है। साथ ही साथ देखिए गेल की बात करें तो ओवरऑल ये ऐसे स्टॉक हैं दोस्तों जिन्होंने अपने इन्वेस्टर को माला माल किया। मैक्सिमम जब से स्टॉक देखिए इसमें डेटा अवेलेबल है बारह सौ परसेंट के आसपास का रिटर्न गेल ने दिया है दोस्तों। अब देखिए सेक्टर अगर पी की भी बात करें तो गेल जैसी कंपनी आप देख सकते हैं कि इनकी जो सेक्टर की, की बाकी कंपनी है सेक्टर का पी थर्टी टू के आसपास है, वहीं इस कंपनी का पी टेन इलेवन के आसपास है दोस्तों। तो ये बहुत ही अच्छी डिविडेंड पेइंग कंपनी भी है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी भी है। तो dividend income plus capital appreciation के लिए गेल एक बहुत ही बढ़िया कैंडिडेट है दोस्तों। दूसरे स्टॉक की बात करें सेम तरीके की दोस्तों, तो दूसरा जो स्टॉक है हमारी लिस्ट में वो है हिंदुस्तान जिंक। हिंदुस्तान जिंक की करंट प्राइस देखेंगे तो टू के आसपास चल रही है दोस्तों। और हिंदुस्तान जिंक की भी डिविडेंड हिस्ट्री देखेंगे आप तो ये भी कंटिन्यूसली अपने इन्वेस्टर को डिविडेंड प्रोवाइड करता है दोस्तों। अब कितना प्रोवाइड करता है तो देखिए 2021 में ही अगर देखें तो अठारह रुपये का यहाँ मिला है। उसके बाद ये इन्फॉर्मेशन इनके पास नहीं है, 21.3। और 2020 की बात कर लेते हैं तो देखिए बाईस रुपये के आस, इक्कीस रुपये तीस पैसा यहाँ और सोलह रुपये पचास पैसा यहाँ, तो इक्कीस दस इकतीस thirty seven thirty eight rupees के आसपास का डिविडेंड हिंदुस्तान जिंक ने 2020 के आसपास में दिया। अब मान के चलते हैं अभी 295 प्राइस है, आप समझ ही सकते हैं 2020 में प्राइस कम ही रही होगी। तो कुल मिला के अगर बात करें तो 250 के आसपास या इसी प्राइस पर भी कैलकुलेट करें दोस्तों, 300 की प्राइस पर भी कैलकुलेट करें तो अड़तीस रुपये के, यानी डिविडेंड यहाँ 12% से ज़्यादा का हो गया। और आप इसी यार दोस्तों एक चीज़ याद रखिए, ऐसा नहीं है कि ये जो यहाँ पर बताया जा रहा है कि साढ़े सात परसेंट उसने दिया था गेल ने तो वो फिक्स हो गया। कभी कभी ऐसा होगा किसी साल में हो सकता है वो साढ़े तीन चार परसेंट रहे, किसी साल में ऐसा होगा कि वो पंद्रह सोलह परसेंट हो जाए। तो अगर ऑन एन एवरेज एडजस्टेड देखेंगे ना तो इसकी वैल्यू एफडी से ज़्यादा ही निकल के आएगी। अब बाकी पूरे टेबल्स आप ये डेटा पूरा गूगल पे अवेलेबल है, मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ पर भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो दोस्तों जो दूसरा शेयर है वो है हिंदुस्तान जिंक। अब हिंदुस्तान जिंक में भी अगर आप देखेंगे, देखिए तो इसमें कैपिटल एप्रिसिएशन भी हुआ है। लास्ट फाइव ईयर में भी आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो वन वन थाउजेंड रुपये की एस आई पी कर रहे हो तो देखिए साढ़े सात परसेंट का रिटर्न तो यहाँ पर आपको एस आई पी में मिल जाता है। म्यूचुअल फंड्स में हम बात करते हैं कि यार आठ नौ परसेंट बारह परसेंट का रिटर्न मिल जाए, यहाँ पे स्टॉक आपको साढ़े सात परसेंट का हिंदुस्तान जिंक ने भी दिया है। मैक्सिमम की बात करें तो पूछने क्या है दोस्तों, वेल्थ बहुत क्रिएट करके दिए, सोलह हज़ार से ज़्यादा परसेंट का रिटर्न इसने जब से लिस्टेड हुआ है लगभग 2006 के बाद से, तब से इसमें इतनी इतना भागा है स्टॉक। दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक की हम बात करें तो वो सबका जाना पहचाना है। स्टॉक की प्राइस भी लगभग कांस्टेंट रहती है, जिसका नाम है आईटीसी। आज स्टॉक बहुत चार परसेंट से ज़्यादा भाग रहा है दोस्तों। ये ये हमने अपने टेलीग्राम चैनल में भी कॉल दिया था, फ्री वाले टेलीग्राम चैनल में, तो आप देख सकते हैं कल ही ये कॉल दिया था करीब 255 के आसपास, तो आज चार परसेंट अप है यहाँ पर देख सकते हैं आप। अगर आपने फ्री वाला टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है दोस्तों, वहाँ से कर लीजिए। अगर नहीं मिलता है आपको कोई डाउट है तो आप नंबर मिल जाएगा व्हाट्सएप पर, वहाँ पर भी हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो आपको वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी हमारी सर्विसेज के थ्रू दोस्तों। तो आप ये देखें आईटीसी की बात करें तो आईटीसी देखिए दोस्तों अभी 2022 तो चल ही रहा है, तो 2022 में भी ये फरवरी में दे चुके हैं 5.25 का। 2021 की बात करें तो देखिए पाँच रुपये करीब पौने छः मतलब पाँच रुपये पचहत्तर पैसे का यहाँ मिला है और पाँच रुपये का यहाँ है, तो करीब दस ग्यारह रुपये का डिविडेंड मिला है। 2020 में भी देखिए दस रुपये के आसपास का मिला है। उन्नीस में बात करें तो छः रुपये के आसपास का डिविडेंड मिला है, यानी दस रुपये कैलकुलेट करें हम दो, इस दोस्तों। और स्टॉक की प्राइस आपको पता है कि अभी हाल फिलहाल में स्टॉक पिछले एक डेढ़ महीने में स्टॉक अच्छा भागा है, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा इवन अगर आप अब अभी की प्राइस पर भी देखें तो भी करीब पाँच साढ़े पाँच परसेंट का डिविडेंड परसेंटेज डिविडेंड यील्ड यहाँ से निकला है। तो पाँच साढ़े पाँच परसेंट I T C ने आपको डिविडेंड दिया है लगभग। और कैपिटल एप्रिसिएशन की बात करें दोस्तों तो वो भी अच्छा खासा हुआ है। आप देखिए अगर मैक्सिमम जब से स्टॉक में लिस्ट हुआ है और तब से देखें तो बारह सौ परसेंट मतलब बहुत ही अच्छा रिजल्ट यहाँ भी मिले हैं। और अगर एस I P भी आप कर रहे होते लास्ट फाइव ईयर्स में और हर महीने एक एक हज़ार रुपये इस तरीके के स्टॉक में डाला है तो इसने भी देखिए लगभग छः परसेंट का रिटर्न आपको यहीं पर दे दिया है दोस्तों। मल्टी ये लार्ज कैप कंपनी है दोस्तों, आप पता ही है एफएमसीजी की कंपनी है, तो एक बहुत ही बढ़िया डिविडेंड पेइंग स्टॉक ये भी है। तो गेल, हिंदुस्तान जिंक और आईटीसी। अब नेक्स्ट जो आखिरी दो हैं दोस्तों, उसमें चौथा नंबर है वेदांता का। वेदांता हाल ही में बहुत बड़े बड़े अट्रैक्टिव डिविडेंड दिए हैं, तीन सौ सोलह की प्राइस चल रही है। देखिए अभी अगर 2022 की बात करें, 2022 में भी दो बार डिविडेंड दे चुका है, इकतीस रुपये पचास पैसा पर शेयर और फरवरी में तेरह रुपये का पर शेयर, यानी कि अगर आप अभी को भी इतना ही जोड़ लेना दोस्तों तो ये लगभग पैंतालीस रुपये हो जाता है। पैंतालीस पैंतालीस रुपये अगर आप निकालेंगे दोस्तों, तीन सौ की प्राइस पर भी निकाल लीजिए तो भी करीब लगभग बारह तेरह परसेंट हो गया है। तो बारह तेरह परसेंट तो ऑलरेडी ये डिविडेंड के फॉर्म में दे चुका है। दो हज़ार इक्कीस की बात कर लीजिए तो उसमें देखिए साढ़े तेरह, उसके बाद साढ़े अठारह, तो लगभग बाईस तेईस रुपये का डिविडेंड यहाँ करीब मिला है। तो ऑन एन एवरेज अगर देखें वेदांता काफ़ी टाइम से लगभग दस परसेंट से ज़्यादा का डिविडेंड यील्ड वेदांता का निकल के आ रहा है दोस्तों। तो वेदांता ने भी अपने इन्वेस्टर को अच्छा खासा पैसा डिविडेंड के फॉर्म में भी दिया है। और अगर इसकी बात करें दोस्तों तो लास्ट फाइव ईयर्स में अगर अपने इसमें एस I P की होती दोस्तों तो आप देख सकते हैं कि हर साल एक हज़ार रुपये डालते तो छः हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट आपका नौ हज़ार चौंसठ हो जाता अब तक, यानी एक फिफ्टी वन परसेंट का रिटर्न। ये आपको म्यूचुअल फंड्स क्या बहुत बड़े बड़े स्टॉक्स में भी देखने को नहीं मिलता है दोस्तों। फिफ्टी वन परसेंट का रिटर्न आप समझ रहे हैं कितना एक अट्रैक्टिव रिटर्न भी है, कैपिटल एप्रिसिएशन भी है, साथ ही साथ डिविडेंड यील्ड भी वेदांता का बहुत बढ़िया है। मैक्सिमम की बात कर लेते हैं दोस्तों तो आप देख ही रहे हैं कि लगभग दस हज़ार परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न ये लगभग जब से स्टॉक यहाँ पर ये डेटा अवेलेबल है, सन दो हज़ार से पहले का डेटा नहीं है, तो तब से अगर देखें तो लगभग दस हज़ार परसेंट का रिटर्न दे चुका है दोस्तों। ये ये चार कंपनी हो गई दोस्तों। लास्ट जो कंपनी है डिविडेंड वाली वो है कौन सी दोस्तों, अगर बात करें तो Bharat petroleum corporation limited BPCL। BPCL देखेंगे तो करंट स्टॉक की प्राइस 340 के आसपास चल रही है दोस्तों। अगर 2022 में भी देखें तो 2022 में भी कंपनी पाँच रुपये पर शेयर का डिविडेंड दे चुकी है। 2021 की बात कर लें क्योंकि अभी बाईस अभी बहुत पेंडिंग है। 2021 में देखिए दोस्तों इस इस कंपनी ने पाँच रुपये का यहाँ दिया, तेईस का यहाँ, तो तेईस पाँच अट्ठाईस हो गए दोस्तों, अट्ठाईस और फिर थर्टी फाइव ये हो गए, तो थर्टी फाइव और अगर ट्वेंटी एट ऐड करते हैं दोस्तों तो फिफ्टी फाइव और सिक्सटी थ्री हो गए, सिक्सटी थ्री और फाइव सिक्सटी एट और सिक्सटी एट और सिक्सटीन, सिक्सटी एट और सिक्सटीन हो गए दोस्तों, सेवेंटी फोर और एट्टी फोर के आसपास, eighty four rupee eighty four rupees पर शेयर का डिविडेंड दोस्तों दो हज़ार इक्कीस में बीपीसीएल ने दिया है दोस्तों। अगर करंट प्राइस के हिसाब से तीन सौ रुपये पर भी ऐड करके चलेंगे आप तो लगभग ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स परसेंट का डिविडेंड यील्ड बीपीसीएल पिछले साल दे चुकी है और कैपिटल एप्रिसिएशन तो छोड़ ही दीजिए। तो आप समझ सकते हैं कि एफडी के कंपैरिजन में यहाँ पर इन्वेस्ट करना कुछ हाई dividend paying stock में जिनमें रिस्क भी बहुत कम हो दोस्तों, बहुत बेनिफिशियल है। अगर आप एसआईपी में भी देखिए लास्ट फाइव ईयर्स में देखेंगे इसकी, तो इसमें एसआईपी में आपके रिटर्न देखिए एटीन परसेंट, मतलब छः हज़ार का इन्वेस्टमेंट आपका यहाँ पर चार हज़ार नौ सौ बत्तीस ही होता है, क्योंकि स्टॉक में थोड़ी सी गिरावट आई है लास्ट टाइम से। अगर लेकिन अगर मैक्सिमम की बात करें दोस्तों, जब से स्टॉक यहाँ पर दो सन दो हज़ार से बात करें तो लगभग एक हज़ार परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न यहाँ भी देख चुका है, दे चुका है। तो आई होप दोस्तों आपको ये समझ में आया होगा कि डिविडेंड पेइंग से कंपनी को में इन्वेस्ट करने से क्या फ़ायदे हो सकते हैं दोस्तों, कि एक्स्ट्रा इनकम की जो बात करते हैं, एक्स्ट्रा इनकम क्या होनी चाहिए। हालांकि हमने जो अभी आपको अभी बताया वो सिर्फ दस हज़ार रुपये पे मैंने कैलकुलेशन करके बता दिया कि दस हज़ार पे आपको साढ़े पाँच सौ, साढ़े सात सौ के आसपास हर साल पैसा मिल रहा होता है। लेकिन इसको आप अगर सो, सोच के देखिए कि जब आप इसको कैपिटल साइज बहुत बड़ा करते हैं दोस्तों, तो वो डिविडेंड यील्ड ऐसा होता है कि सिग्निफिकेंट तब चीज़ें नज़र आती हैं जब आपके पास, आप पेनी स्टॉक में क्यों इन्वेस्ट करना चाहते हैं, क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा क्वांटिटी आ जाएंगी, ज़्यादा क्वांटिटी होगी, स्टॉक की प्राइस दो चार रुपये हो गई तो आपको देखने लगता है कि यार मेरे पास एक लाख क्वांटिटी है, दो रुपये का स्टॉक हो गया तो दो लाख मेरा प्रॉफिट हो जाएगा, इस तरीके से सोचते हैं आप। तो सीधी सी बात है, या तो अपनी नंबर ऑफ क्वांटिटी आपको वहाँ दिखता है या फिर आप उसी पैसे को थोड़ा बड़ा कर लीजिए। अगर आप सोचिए कि अब मैं आपसे बोलूँ कि अब आप आइडिया में आइडिया के एक लाख स्टॉक होल्ड करना चाहते हैं या बजाज ऑटो या बीपीसीएल जैसी कंपनी के एक हज़ार स्टॉक होल्ड करना है, तो आपका आंसर ऑब्वियस सी बात है कि बीपीसीएल अगर मेरे पास हो तो मेरे मुझे ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो सीधी सी बात वही है कि क्वालिटी स्टॉक्स में पैसा डालिए, फालतू के पेनी स्टॉक्स के चक्कर में मत रहिए। वो दोस्तों बहुत कम होता है कि राकेश झुनझुनवाला जैसे इन्वेस्टर बहुत कम हो पाते हैं, क्योंकि उनकी एनालिसिस भी हो। और वैसे आप यहाँ पर आप सिर्फ तुक्का के चक्कर में पड़े रहते हैं कि पाँच हज़ार स्टॉक हैं उनमें से मुझे ऐसा मिल जाए जिससे मैं मल्टी बैगर रिटर्न मुझे मिल जाए, तो वैसा होने वाला नहीं है। तो I hope जो मैं समझाना चाहता था वो आपको समझ में आया होगा दोस्तों। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर।